ये सत्य नहीं है कि दोनों सवर्णा और स्वप्ना लेखक हैं, तो या तो स्वर्णा लेखक है या फिर स्वप्ना लेखक है। तो हम क्या करेंगे, या फिर हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं कि स्वर्णा लेखक नहीं है या स्वप्ना लेखक नहीं है, तो या से बनना है। पहले तो हम मैं और वाले ऑप्शन काट दे रहा हूँ, ये वाला गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, तो या वाला एक ही बचा। और क्या बनाया उसने, स्वर्णा एक लेखक नहीं है या स्वप्ना एक लेखक नहीं है, है ना। तो हमारा Logic भी फिट बैठना चाहिए, या तो या देख के ही हम लगा सकते हैं इसको तो, है ना, कि केवल एक ही ऑप्शन था जिसमें या है, लेकिन हमें Logic भी क्या देखना है कि दोनों सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए या दोनों सेंटेंस पॉजिटिव होना चाहिए। तो इससे कैसे बनाया है, नहीं है से, तो ये वाला अगर नहीं है तो ये वाला भी कैसा होना चाहिए, नहीं है होना चाहिए। अगर तीन ऑप्शन दे के इनको दोनों, एक को पॉजिटिव एक को नेगेटिव रखता है और एक ऑप्शन देता है नन ऑफ the above, तो हमें कौन सा टिक करना पड़ेगा फिर, नन ऑफ the above. हमारे Logic को फुलफिल करना चाहिए क्वेश्चन, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, Parivartan coaching Pachmarhi के YouTube channel Parivartan the change में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के हम अपने इस वीडियो में लॉजिकल इक्विवेलेंट के जो क्वेश्चन आ रहे हैं मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती 2022 में और भी अन्य भर्तियों में ये आते हैं, तो इनको हम देखने वाले हैं। इसमें मैंने 2016 के पेपर में आए हुए कुछ क्वेश्चंस को लिया है और उसके द्वारा हम समझेंगे कि इन क्वेश्चंस को हमें कैसे करना है। बिना समय गवाए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं, वन बाई वन क्वेश्चन से ही समझ जाएंगे हम सारे Logic. आपको यहाँ कुछ अलग से कुछ करने की ज़रूरत है नहीं, है ना, सिंपल क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें जो पहले टाइप का क्वेश्चन होता है उसमें ये यदि कंडीशन दी हुई रहती है, if we, if लिखा है, है ना। तो यदि से जब जो क्वेश्चन शुरू होता है, इंग्लिश में हम देखें वो इफ से शुरू होता है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या करना है, तो क्वेश्चन क्या है, यदि हम विमान से जाते हैं तो हम स्थान पर समय से पहुंचते हैं। तो इस क्वेश्चन, इस सेंटेंस को जो कॉमा के पहले का है इसको मैं बोलूंगा सब्जेक्ट, और जो कॉमा के बाद का तो वाला पार्ट है, एक यदि वाला पार्ट है, एक तो वाला पार्ट है, जो तो वाला पार्ट है मैं इसको बोल देता हूं ऑब्जेक्ट, है ना। तो हमें करना क्या होता है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में ये ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को मैं बनाऊंगा सब्जेक्ट और सब्जेक्ट को बना दूंगा ऑब्जेक्ट। तो ये जो ए, समय पर पहुंचते हैं ये इस, इस सेंटेंस बनेगा हमारा सब्जेक्ट। तो अभी हमें क्या देखना है कि हमें इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है और पॉजिटिव को नेगेटिव करना है और नेगेटिव को पॉजिटिव करना है। तो ये ऑब्जेक्ट है वो कैसा सेंटेंस है, हम समय पर पहुंचते हैं, तो ये कैसा पॉजिटिव है, तो इसको क्या बनाना पड़ेगा मुझे, नेगेटिव। तो सबसे पहले हम सेंटेंस देखेंगे कि समय पर पहुंचने वाला कहाँ पे, कहाँ से स्टार्ट है। तो इस ऑप्शन पर विमान से स्टार्ट किया तो ये ऑप्शन गलत हो गया, इस ऑप्शन में विमान से स्टार्ट किया तो ये ऑप्शन गलत हो गया। यदि हम समय पर पहुंचते हैं, ये वाला सेंटेंस आ गया हमारा पहले, मतलब जो ऑब्जेक्ट था वो कहाँ आ गया, सामने, और इसको क्या बना दिया उसने, नेगेटिव नहीं, और इस सब्जेक्ट को कहाँ बना दिया, ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट को भी क्या कर दिया, नेगेटिव। जो सब्जेक्ट था विमान वाला उसको भी क्या कर दिया, नेगेटिव। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला जिसमें लिखा है यदि हम समय पर स्थान पर नहीं पहुंचते हैं, ऑब्जेक्ट को बना दिया सब्जेक्ट और उसको कर दिया नेगेटिव, समय पर नहीं पहुंचते हैं, और सब्जेक्ट को बना दिया ऑब्जेक्ट मतलब पीछे ले लिया और उसको भी क्या बना दिया, नेगेटिव, क्योंकि सेंटेंस कैसा था, पॉजिटिव, क्या बना, हम विमान से नहीं आए हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, यदि हम समय पर यदि हम समय पर स्थान पर नहीं पहुंचते हैं तो हम विमान से नहीं आए हैं। ऑब्जेक्ट हमारा नेगेटिव है तो हमें उसे पॉजिटिव करना पड़ेगा और उसे सामने लाना पड़ेगा, और जो सब्जेक्ट है अगर वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है उसको चेंज करेंगे, पॉजिटिव से नेगेटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव, और उसको हम क्या बना देंगे, ऑब्जेक्ट। तो इस तरीके क्वेश्चन ऐसे सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह सत्य नहीं है कि दोनों मोना और लीसा को बुखार है। इसका मतलब यह है कि या तो मोना को बुखार है या लीसा को बुखार है, या हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि या मोना को बुखार नहीं है या लीसा को बुखार नहीं है। तो दोनों हमारे करेक्ट आंसर होंगे, सही होंगे। तो जब भी हमारे इस तरीके से बनता है दोनों, दोनों वाला जब भी बनता है तो दोनों वाला या फिर ये सत्य नहीं है, इस तरीके से जो सेंटेंस स्टार्ट होते हैं हमारे, उनके जो निष्कर्ष निकलते हैं या इक्विवेलेंट क्वेश्चन वो क्या होते हैं हमारे, वो या तो या तो या तो वाले होंगे, है ना। तो हम ये क्या करेंगे, देखो यहाँ पे या किस किस ऑप्शन में दिया, देखो इस ऑप्शन में तो क्या दिया है, लीसा को बुखार और मोना को बुखार है, है ना, एंड से बनाया है, तो ये वाला क्या हो गया हमारा, गलत, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे भी किससे बनाया है, एंड से बनाया है, और क्या लिखा है, और, तो ये वाला ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत। उसके बाद नन ऑफ the above ये हो सकता है, लेकिन पहले हम अपना फर्स्ट ऑप्शन चेक कर लेते हैं। तो क्या लिखा है, लीसा को बुखार है या मोना को बुखार है, तो ये किससे बनता है, जब भी इस तरीके से दिया हो दोनों, है ना, या ये सत्य नहीं है कि दोनों ऐसा दोनों इस टाइप से जब भी आता है तो वो किससे बनता है, या से बनता है। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लीसा को बुखार है या मोना को बुखार है, ठीक है। तो और इसमें हमें यह ध्यान रखना है कि या तो हम दोनों नेगेटिव स्टेटमेंट देंगे या दोनों ही पॉजिटिव स्टेटमेंट देंगे। जैसे बोला इंडिया और साउथ अफ्रीका, आज इंडिया और साउथ अफ्रीका का मैच है, तो इसमें बोला कि ये सत्य नहीं है कि इंडिया और साउथ अफ्रीका दोनों मैच जीते, तो इसको हम कैसे बनाएंगे, हम बनाएंगे या तो साउथ अफ्रीका मैच जीता या इंडिया मैच जीता, या हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं या South Africa match, South Africa match नहीं जीता या इंडिया मैच नहीं जीता, इस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। तो दोनों जो सेंटेंस हैं हमारे, इसके जो जॉइन दो सेंटेंस जो बनेंगे वो दोनों ही या तो पॉजिटिव होना चाहिए या फिर नेगेटिव होना चाहिए, और किससे जुड़ना चाहिए, या के द्वारा जुड़ना चाहिए। यदि वो एंड से जुड़ा है तो वो आंसर हमारे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। तो इस तरीके के जो ऑप्शन है, जो अभी हमारे परीक्षा में ट्रेंड चल रहा है कि चार ऑप्शन दे दे, चार विकल्प बना रहा है ए बी सी डी, यहाँ पे लिख रहा है मोना को बुखार है, यहाँ लिख रहा है लीसा को बुखार है, यहाँ लिख रहा है मोना को बुखार नहीं है, यहाँ लिख रहा है लीसा को बुखार नहीं है, है ना। और ऑप्शन में बना रहा है हमारा फर्स्ट ऑप्शन बन रहा है हमारा ए बी, सेकेंड ऑप्शन बन रहा है हमारा ए सी, और थर्ड ऑप्शन बन रहा है हमारा बी डी। इस तरीके से ऑप्शन बना रहा है। तो ये जो ये दोनों वाला जो है, या जिसको मैं बोल रहा हूँ कि जो इस तरीके का जो क्वेश्चन है या वाला, ये इस पैटर्न पर नहीं पूछा जा सकता। क्यों? क्योंकि इसमें किससे जोड़ना है अपन को, या से जोड़ना है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है वो इस Logic पे इस तरीके से नहीं पूछा जा सकता है, ठीक है। वो एज it is ऐसा ही पूछा जाएगा जैसे 2016 की भर्ती में पूछा गया था, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम अपना क्वेश्चन। हाँ देखिए फिर से वैसी क्वेश्चन आ गया है, ये सत्य नहीं है कि नीमो और नीना फिल्म गई थी, है ना। तो ये सत्य, या अब इसको मैं कैसे बनाऊंगा, हम इसको ऑप्शन नहीं देखते हैं, हम इसके आंसर क्या क्या पॉसिबिलिटीज क्या क्या है इसकी, कि इस ये बनेगा या तो या तो नीमो या तो नीमो फिल्म देखने गई थी या नीनो फिल्म देखने गई थी, या इसको मैं ऐसे बोलूँगा कि नीमो फिल्म देखने नहीं गई थी या नी, नीनो फिल्म देखने नहीं गई थी। तो वो वही है कि या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे। तो यहाँ पर या वाला ये ऑप्शन है, और इसमें क्या बोल रहा है, नीमो फिल्म देखने, फर्स्ट ऑप्शन को चेक कर रहा हूं मैं, नीमो फिल्म देखने नहीं गई थी और नीना फिल्म नहीं गई थी, तो ये ऑप्शन हो सकता है हमारा। उसके बाद देखो ये और वाला ये गलत हो गया, ये और वाला ये गलत हो गया, और उसके बाद नहीं गई ये भी और वाला क्या है, गलत हो गया। तो हमारे तीन ऑप्शन गलत हो गए। और ये बनाया किससे उसने, दोनों नहीं नहीं से बनाया, और बीच में क्या लगाया है, या लगाया। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह सत्य नहीं है कि सीता और गीता रामा की बहनें हैं, है ना। तो इसको कैसे बनाएंगे हम कि या तो सीता रामा की बहन है या गीता रामा की बहन है, या हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं कि सीता रामा की बहन नहीं है या गीता रामा की बहन नहीं है, है ना। जब भी दोनों की कंडीशन आती है, है ना, ये सत्य नहीं है, मामला नहीं है, इस तरीके से देता है जब भी, तो हमें या तो दोनों अपने कथनों को नेगेटिव रखना है और दोनों को पॉजिटिव रखना है, और बनाना किससे है, या के द्वारा बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि ये है, जैसे सीता रामा की बहन नहीं है या गीता रामा की बहन नहीं है, दोनों नेगेटिव है और दोनों या या से बना, तो यही वाला ऑप्शन हमारा सही होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या बनाया है, सीता रामा की एक बहन है और गीता रामा की एक बहन है, इस तरीके से नहीं बोला है उसने, सीता रामा की बहन है और गीता रामा की बहन है, तो ये और वाला तो गलत ही हो गया। सीता रामा की बहन है और ये भी और वाला है, ये भी कौन सा वाला है, और वाला है, इंग्लिश में एंड से बना रहा है, तो ये वाला भी गलत हो गया। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हमारा दिया है कि सीता सीता रामा की बहन नहीं है या गीता रामा की बहन नहीं है। तो सीधी सी बात है, दोनों को नेगेटिव रखो, दोनों को पॉजिटिव रखो और या से जोड़ दो, है ना। दोनों आइदर और का केस बनेगा, या तो मैं दोनों को नेगेटिव लूंगा और या से जोड़ूंगा, या मैं दोनों को पॉजिटिव लूंगा और या से जोड़ूंगा। इसके अलावा कोई दूसरा थर्ड ऑप्शन हमारा नहीं बनेगा, है ना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अभी ये फिर हमारा फर्स्ट टाइप वाला क्वेश्चन आ गया। यदि सतीश प्रति, प्र, प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल होता है तो उसकी पदोन्नति होगी। तो इसमें क्या किया था मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में, इसको बनाया था मैंने ऑब्जेक्ट, इसको बनाया था मैंने ऑब्जेक्ट तो वाले सेंटेंस को, और इसको बनाया था मैंने सब्जेक्ट, ठीक है, इसको बनाया था मैंने सब्जेक्ट। अब क्या ऑब्जेक्ट को नेगेटिव बना के सामने ले आऊंगा, वो बन जाएगा सब्जेक्ट। तो क्या बनेगा, पदोन्नति नहीं होगी, इस टाइप का कोई ऑप्शन बनेगा, पदोन्नति नहीं होगी। तो ये किस पे है, ये तो प्रशिक्षण से शुरू है, ये वाला गलत, ये भी ये पदोन्नति से शुरू है, ठीक है। तो क्या होगा इसमें देख लेते हैं, यदि पन, यदि सतीश की पदोन्नति नहीं होती है, इसमें क्या बोला था पदोन्नति होगी, इसमें क्या बोला है नहीं होगी, तो ठीक है। फिर उसके बाद क्या बोलेगा, प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल नहीं हुआ था, यहाँ पे क्या बोला, प्रशिक्षण कामिल में प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल होता है। तो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट को नेगेटिव बना के पीछे, ऑब्जेक्ट को नेगेटिव बना के आगे, तो ये वाला हमारा स्ट्रक्चर क्या है, सही है। तो करेक्ट आंसर देख लेते हैं हम क्या दिया है इस पर। करेक्ट आंसर वही दिया हुआ है, यदि सतीश प्रशिक्षण में शामिल, यदि सतीश पदोन्नति नहीं होती है तो वह प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल नहीं हुआ था। तो प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल होने वाली जो बात है वो हमें सब्जेक्ट के रूप में कही गई थी, इसलिए हमने उसको नेगेटिव बना के उसका सेंटेंस का तो वाले पार्ट में लिख दिया। और जो पदोन्नति वाली बात है वो हमें ऑब्जेक्ट के रूप में कही गई थी, तो मैंने उसको यदि के साथ लगा के नेगेटिव बना के सब्जेक्ट बना दिया। तो क्या हो गया, यदि सतीश की पदोन्नति नहीं होती है तो वह प्रशिक्षण कार्यक्रम में शामिल नहीं होता है ना। इसको सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में यदि कंफ्यूजन हो रहा हो तो यदि और तो से समझ सकते हैं आप। जो तो वाला पार्ट है वो सामने आएगा, जो यदि वाला पार्ट है वो पीछे जाएगा, और दोनों कैसे हो जाएंगे, नेगेटिव, है ना। और यदि नेगेटिव को पॉजिटिव बनाना, पॉजिटिव को नेगेटिव बनाना, वैसे तो मैंने देखा अभी तक मुझे दोनों ही या तो पॉजिटिव होते हैं या दोनों ही नेगेटिव होते हैं। चलिए अगला देखते हैं।
जैसे आप देखिए ये वाला क्वेश्चन है, आप इसको वीडियो को रोक के एक बार अपने से बना के देखिएगा, फिर देखिएगा मैं जो मैं बना रहा हूँ वो आपका मैच कर रहा है या नहीं। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, अगर आपने ध्यान से वीडियो देखा होगा तो आपसे अब ये क्वेश्चंस बनने लगेंगे। देखो क्या लिखा है, अगर आप अंग्रेजी में उत्तीर्ण होते हैं तो गणित में उत्तीर्ण होंगे। तो गणित में उत्तीर्ण होंगे तो सब्जेक्ट क्या बनेगा, गणित में उत्तीर्ण नहीं होंगे। तो गणित में उत्तीर्ण नहीं होंगे कहाँ पर है, या अंग्रेजी में उत्तीर्ण, ये वाला गलत, ये किससे शुरू है, गणित में उत्तीर्ण होते हैं, जबकि ये क्या बोल रहा है, गणित में उत्तीर्ण होंगे, तो ये वाला भी क्या हो गया गलत, क्योंकि नेगेटिव बनाना था। अगर आप गणित में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं तो आप अंग्रेजी में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं, ये वाला सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे गणित पे उत्तीर्ण होने की बात की गई थी तो उसको नेगेटिव बना के हमने बना दिया। सब्जेक्ट कहाँ गया, गणित में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं और अंग्रेजी में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं। अंग्रेजी वाली बात आ गई पीछे और गणित वाली भी बात आ गई सामने, है ना। चलिए इस तरीके से हम कर सकते हैं। देखिए करेक्ट करेक्ट आंसर भी यही दिया है, अगर आप गणित में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं तो आप अंग्रेजी में उत्तीर्ण नहीं हुए हैं। तो ये हम पुराने पेपर के क्वेश्चंस हम इसलिए सॉल्व कर रहे हैं ताकि कमीशन ने जो हमें आंसर दिया है हम उसको मैच कर सकें। लॉजिकल इक्विवेलेंट एक ऐसा टॉपिक है कि Logic क्या लगाया गया है, एग्जामिनर के पूछने की क्या टेंडेंसी है ये हम जान नहीं सकते हैं ना। कभी दोनों को पॉजिटिव दोनों को नेगेटिव, आप रेलवे के पेपर उठा के देखिएगा वहां आपको अलग Logic मिलेगा, एसएससी के पेपर उठा के देखिएगा वहां आपको अलग Logic मिलेगा। तो मैं ये आपको MPPEB के जो कमीशन ने जो आंसर की दी है मैं उससे आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करा रहा हूं ताकि किसी भी प्रकार की कोई संदेह ना रहे, कंफ्यूजन ना रहे, है ना। चलिए अगला देखते हैं। ठीक, क्या लिखा है, यदि कथन सत्य नहीं है तो यह गलत है, है ना। तो इसको क्या किया हमने, इसको क्या करेंगे हम, ये जो गलत है गलत को कहाँ ले आएंगे सामने, तो क्या बनेगा, यह गलत नहीं है, और इसको कहाँ ले जाएंगे पीछे, तो कथन सत्य तो कथन सही है, ये कहाँ चला जाएगा पीछे। तो देख लेते हैं हमारे किस ऑप्शन में दिया है, ये गलत नहीं है, गलत नहीं है, गलत नहीं है, कहाँ पर है, गलत नहीं है, बस यही वाला ऑप्शन है। ये कथन सत्य नहीं है, ये तो गलत हो गया, कथन से शुरू किया, ये भी कथन से शुरू किया, ये भी कथन से शुरू किया, जबकि शुरू किससे करना था, कथन गलत नहीं है तो ये सही है, यदि कथन गलत नहीं है तो ये सही है, गलत नहीं है तो सही है, तो क्या हो जाएगा हमारा थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा ना। देख लेते हैं करेक्ट आंसर क्या दिया हुआ है, यदि कथन गलत नहीं है तो ये सही है। इस तरीके से करना है, कुछ नहीं है, बस आपको जो मैंने अभी ये दो Logic बताया हूँ ये अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ये सत्य नहीं है कि दोनों मिक और जेम्स छात्र हैं, है ना। तो या तो इसको कैसे बनाएंगे हम, दो तरीके हैं, या तो मैं इसको पॉजिटिव पॉजिटिव बनाऊं, या तो मैं कैसे बनाऊंगा, या मिक छात्र है और मिक छात्र है या जेम्स छात्र है, या दूसरा क्या बनेगा, या मिक छात्र मिक छात्र नहीं है या जेम्स छात्र नहीं है, है ना। तो दोनों नेगेटिव नेगेटिव होना चाहिए। तो मिक एक छात्र नहीं है, जेम्स एक छात्र नहीं है, है ना।
ये लेकिन का से बनना चाहिए, या से बनना चाहिए, ठीक है। तो इसमें या तो है ही नहीं है, तो ये गलत हो गया। ये भी और है, है ना, ये भी क्या है, ये भी कॉमा लगा मतलब और है, ये केवल इसी को हमने या से बनाया है, इसी ऑप्शन को या से बनाया गया है, तो यही वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। क्या हो जाएगा, मिक एक छात्र नहीं है या जेम्स एक छात्र नहीं है। तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए ऑप्शंस की भी एक बहुत बड़ी भूमिका है, हमें देखना पड़ेगा कि ऑप्शन क्या है। कई बार हम ज़बरदस्ती Logic लगाते रहते हैं, मैंने यूट्यूब में काफ़ी वीडियो देखे, उसमें बोल रहा है कि आप ए स्टार बनाओ, ए नेगेटिव बनाओ, बी नेगेटिव बनाओ, फिर उसको ऑप्शन में जमाओ। ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप एक बार ऑप्शन में अगर आप अपनी नज़र डालेंगे तो आप क्वेश्चन को कर लेंगे, ठीक है। वो नेगेटिव बनाना, स्टार बनाना, ये सब करने से भी आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन वो टाइम टेकेंगे। और इस बार जो हमारे MPPE के PV के पेपर हो रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहे हैं ना, तो टाइम बचाना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो ऑप्शन पे नज़र मारना, हमें हमें सबसे पहले हमें अपने ऑप्शन पे नज़र मारना है, ठीक है। जैसे ये आ गया, यह मामला नहीं है कि आप लेट हो हो सकते हैं और विमान पकड़ सकते हैं, है ना। तो ये भी वही वाला क्वेश्चन है कि ये सत्य नहीं है इस टाइप का, तो या तो आप लेट होगे या आप विमान पकड़ोगे, है ना, दोनों में से एक कंडीशन होगी। तो यहाँ पर आ, हम देख लेते हैं कि या वाला कौन सा है, एक तो ये है एक या वाला और एक ये वाला है, और एक यहाँ पर देखो, यहाँ पर किससे बनाया है नेगेटिव, और यहाँ क्या बनाया है पॉजिटिव, है ना। तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा गलत। क्यों? क्योंकि या तो दोनों नेगेटिव रखना है या फिर दोनों पॉजिटिव रखना है। जैसे आप लेट नहीं हो सकते या आप विमान नहीं पकड़ सकते, तो ये दोनों कैसे बने हैं सेंटेंस, नेगेटिव बने हैं, तो ये वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसमें एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव था, और बनना किससे था ये, या वाले से, और वाले से या कॉमा से नहीं बनना है, तो ये वाले दोनों ऑप्शन तो हमारे वैसे ही गलत हो गए थे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, आप लेट नहीं हो सकते या आप विमान नहीं पकड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> ये यदि तो वाला आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि आज बुधवार है तो कल गुरुवार होगा, तो इसका क्या बनेगा, यदि कल गुरुवार नहीं होगा तो आज बुधवार नहीं है, इस टाइप से बनेगा। देख लेते हैं क्या करना है हमें। इस गुरुवार को ले आएंगे हम सब्जेक्ट और बुधवार को ले जाएंगे हम ऑब्जेक्ट में, ठीक है। और दोनों कैसे बनेंगे, नेगेटिव नेगेटिव, है ना, क्योंकि दोनों कैसे हैं, पॉजिटिव हैं, तो दोनों नेगेटिव कहाँ है, यदि बुधवार नहीं है तो गुरुवार नहीं है, है ना। तो ये तो बुधवार से शुरू किया तो ये गलत हो गया, ये भी बुधवार से शुरू किया तो ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया। इसको गुरुवार से शुरू किया है, यदि कल गुरुवार नहीं है तो आज बुधवार नहीं है, ये वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। इसमें क्या लिखा, यदि कल गुरुवार है तो आज बुधवार है, है ना। तो इसमें ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट चेंज तो किया है इस ऑप्शन में, लेकिन उनको नेगेटिव नहीं बनाया, इसलिए ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हमें ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट भी बनाना है और पॉजिटिव को नेगेटिव और नेगेटिव को पॉजिटिव भी करना है, ठीक है। तो ये वाला जो आंसर है हमारा करेक्ट हो जाएगा, यदि कल गुरुवार नहीं है यदि कल गुरुवार नहीं है तो आज बुधवार नहीं है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। ये सत्य नहीं है कि दोनों सतीश और श्रवण ने खेल जीता, है ना, तो वही कंडीशन बन गई, या तो सतीश ने खेल जीता या श्रवण ने खेल जीता, दोनों ने नहीं जीता है तो या वाले से बनाना है। और ये या वाला भी जो है वो या तो पॉजिटिव होंगे दोनों या फिर नेगेटिव होंगे दोनों, ठीक है। मैं बार बार वही बात इसलिए रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये और है, मैं ऑप्शन काटना शुरू कर रहा हूँ, ये और है गलत, ये या वाला है और इसने दोनों पॉजिटिव हैं, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही होगा, देख लेते हैं। फिर उसके बाद ये और है, ये गलत, ये और है, ये गलत, तो या वाला एक ही ऑप्शन था तो यही वाला करेक्ट हमारा आंसर होगा। और वही बताया है सतीश ने खेल जीता या श्रवण ने खेल जीता, है ना। अगर इसके ऑप्शन घुमा फिरा के देता है आपको, है ना, कुछ भी तरीके से बना सकता है, बैंकिंग में इन्हीं क्वेश्चंस को कई तरीके से बनाते हैं। आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए और आपका कॉमन सेंस काम करना चाहिए। एग्जामिनर किस तरीके से क्वेश्चन पूछ ले कुछ नहीं, बाकी जो इनके आंसर हैं, जो तरीके बन रहे हैं वो सेम यही रहेंगे, ठीक है। पूछने का तरीका अलग अलग हो सकता है, तो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए ये कौन सा क्वेश्चन है, अ, सभी भारतीय करी और चावल पसंद करते हैं, सभी भारतीय करी और चावल पसंद करते हैं, ठीक है। तो इसमें ये तो वो मैंने एक, अ, इस पे कथन निष्कर्ष की एक और वीडियो डाला है, सभी वाली, सभी कुछ, कुछ नहीं है, कुछ हैं, जिसको हम सिलोगिज्म बोलते हैं, अ, जिसमें सभी कुछ वाले क्वेश्चन रहते हैं। तो उसमें मैंने बताया था कि सभी वाला किस में कन्वर्ट होता है, कुछ में होता है। Universal positive statement, universal positive statement किस में बदलता है, पर्टिकुलर पॉजिटिव में। तो सभी भारतीय करी और चावल पसंद करते हैं, सभी नहीं करते, क्या करते हैं, कुछ भारतीय चावल और करी पसंद करते हैं, है ना। इसको यूनिवर्सल पॉजिटिव किस में बदलता है, पर्टिकुलर पॉजिटिव में बदलता है। ये भी वही लॉजिकल है, Logic कहीं का भी हो कुछ भी हो वो हर जगह काम करेगा, बस आपको उसको यूज करते आना चाहिए, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सत्य नहीं है कि दोनों अकबर और बाबर महान योद्धा हैं। तो फिर वही दोनों वाला आ गया, तो या तो अकबर महान योद्धा है या फिर बाबर महान योद्धा है। तो या फिर हम ऐसे बनाएंगे कि अकबर महान योद्धा नहीं है या बाबर महान योद्धा नहीं है। तो देख लेते हैं हमारा अकबर, ये तो और से बना है, सबसे पहले ऑप्शन काटना शुरू करो, और से बना है गलत, ये या से बना है, अकबर एक महान योद्धा है या बाबर एक महान योद्धा है, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो गया सही, क्योंकि दोनों पॉजिटिव हैं और या से बने हैं। अकबर एक महान योद्धा नहीं है और बाबर एक महान योद्धा नहीं, अगर ये और की जगह या बोल देता तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाता, लेकिन दो ऑप्शन कैसे सही कर सकता है, इसलिए कुछ ना कुछ तो मिस्टेक उसको करना था, तो उसने यहाँ पर क्या कर दिया, या लगा दिया। तो हमें ऑप्शन ध्यान से देखना जरूरी है। उसके बाद बोला नन ऑफ the above, तो क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा अकबर एक महान योद्धा है या बाबर एक महान योद्धा है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा, ये सत्य नहीं है कि दोनों सवर्णा और स्वप्ना लेखक हैं, तो या तो स्वर्णा लेखक है या फिर स्वप्ना लेखक है। तो हम क्या करेंगे, या फिर हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं कि स्वर्णा लेखक नहीं है या स्वप्ना लेखक नहीं है, तो या से बनना है। पहले तो हम मैं और वाले ऑप्शन काट दे रहा हूँ, ये वाला गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया, तो या वाला एक ही बचा। और क्या बनाया उसने, स्वर्णा एक लेखक नहीं है या स्वप्ना एक लेखक नहीं है, है ना। तो हमारा Logic भी फिट बैठना चाहिए, या तो या देख के ही हम लगा सकते हैं इसको तो, है ना, कि केवल एक ही ऑप्शन था जिसमें या है, लेकिन हमें Logic भी क्या देखना है कि दोनों सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए या दोनों सेंटेंस पॉजिटिव होना चाहिए। तो इससे काय से बनाया है, नहीं है से, तो ये वाला अगर नहीं है तो ये वाला भी कैसा होना चाहिए, नहीं है होना चाहिए। अगर तीन ऑप्शन दे के इनको दोनों, एक को पॉजिटिव एक को नेगेटिव रखता है और एक ऑप्शन देता है नन ऑफ दी अबव, तो हमें कौन सा टिक करना पड़ेगा फिर, नन ऑफ दी अबव. हमारे Logic को फुलफिल करना चाहिए क्वेश्चन, ठीक है, ऑप्शन को। ये सत्य नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका दोनों ने वर्ल्ड कप जीता, है ना, तो फिर वही बनेगा, या तो ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता या फिर श्रीलंका ने वर्ल्ड कप जीता, ठीक है। तो या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे। तो हम ऑप्शन देखना चेक करना शुरू करते हैं कि ये तो और से बना है, गलत, ये भी और से बना है, गलत, ये या से बना है और ऑस्ट्रेलिया ये भी और से बना है, गलत। तो केवल एक ही ऑप्शन है जो या से बना हुआ है। प्लस इसमें हम चेक कर लेते हैं कि दोनों नेगेटिव हैं या नहीं। ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप नहीं जीता, श्रीलंका ने वर्ल्ड कप नहीं जीता, तो दोनों नेगेटिव भी हैं और या से बने हुए। या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या से जुड़े हुए, या फिर नेगेटिव होंगे या से जुड़े हुए। चलिए अगला देखते हैं। यह आ गया हमारा कंडीशनल वाला। अगर आज शनिवार है तो कल रविवार है, तो क्या होगा, कल रविवार नहीं है तो आज शनिवार नहीं है, है ना। आज शनिवार नहीं है तो ये शनिवार को पहले ले लिया तो इसको गलत, ये भी शनिवार पहले ले लिया गलत, ये है गलत, और ये बोला ना रविवार है, है नहीं बनाना हमें, क्या बनाना है, नहीं है, तो सही कौन सा हो जाएगा, अगर कल रविवार नहीं है तो आज शनिवार नहीं है। चलिए अगला देखते हैं। ये सत्य नहीं है कि ऊटी और शिमला दोनों ही हिल स्टेशन है, तो या तो ऊटी से स्टेशन हिल स्टेशन है या शिमला हिल स्टेशन है, या फिर हम इसको ऐसे बनाएंगे कि ऊटी हिल स्टेशन नहीं है या शिमला हिल स्टेशन नहीं है, है ना। तो देख लेते हैं हम ऑप्शन। सबसे पहले हम या वाला ढूंढते हैं कहाँ पर है। या वाला ऑप्शन हमारे पास एक ही है और यही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा क्योंकि ये और है, ये और है और ये भी क्या है, और है। तो या वाला है और दोनों काय से बने हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव बने हैं। ये क्या है, 2016 में एकदम सिंपल तरीके से पूछा गया था, लेकिन अभी 17 के एग्जाम में हमें या से तो बना रहा है वो, लेकिन एक को पॉजिटिव एक को नेगेटिव रख रहा है, है ना। तो यहाँ पे ध्यान देना जरूरी है आप लोगों के लिए कि दोनों ही सेंटेंस पॉजिटिव होना चाहिए या दोनों ही सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए और या से जुड़े हुए होना चाहिए, जब भी इस तरीके से क्वेश्चन आता है, यदि यह सत्य नहीं है कि दोनों, या यह सत्य नहीं है कंडीशन, ठीक है। चलिए अगला, जैसे ये आ गया, ये सत्य नहीं है कि कमल और बिमल दोनों ही एथलीट हैं, तो क्या बनेगा, या तो कमल एथलीट है या फिर बिमल एथलीट है, या फिर ये बनेगा कि कमल एथलीट नहीं है या फिर बिमल एथलीट नहीं है। तो ये वाला हम देख लेते हैं, इसने और से बनाया गलत, ये या से है, कमल एथलीट है, बिमल एथलीट है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। और ये किससे बना है, और से बना है, तो गलत। और ये क्या बोल रहा है, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये उपरोक्त में से कोई नहीं कब होगा, जब यहाँ पर है बोला है और यहाँ पर मान लो क्या बोल दे, नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन अभी क्या हो जाता है हमारा गलत, क्योंकि या तो दोनों पॉजिटिव होना चाहिए या दोनों ही नेगेटिव होना चाहिए, है ना। तो अभी ऐसी कंडीशन तो है नहीं है, तो हमारा ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। मेरे एक स्टूडेंट ने पेपर दे के आया, वो बोल रहा है कि इस टाइप के Logic से वहाँ पे क्वेश्चंस को गलत कराने की कोशिश की गई है ना। मैथ्स भी काफ़ी कैलकुलेटेड पूछे जा रहे हैं, गलत क्वेश्चंस भी डाले गए हैं, तीन से चार गलत क्वेश्चन को डाला जा रहा है ताकि बच्चे जो हैं अपना समय बर्बाद करें और वो करें ना। तो उनको ऐसे बंदे चाहिए जो टाइम मैनेजमेंट और Logic लगाना, कॉमन सेंस को यूज़ करना जानते हो ना। लॉजिकल रीजनिंग का मतलब ही वही है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि आप शुल्क जमा करेंगे तो आप कक्षा के अंदर जा सकते हैं, है ना। तो इसको क्या बनेगा, आप कक्षा के अंदर नहीं जा सकते यदि आप शुल्क जमा नहीं करेंगे, है ना। तो ऑब्जेक्ट को बनाएंगे सब्जेक्ट, बना देंगे नेगेटिव, तो क्या हो जाएगा, आप कक्षा के अंदर नहीं जा सकते हैं तो आप शुल्क जमा नहीं करे होंगे, इस टाइप से कुछ होगा, ठीक है। तो मैं अब देख लेता हूँ, शुल्क जमा किया गलत, उसके बाद शुल्क नहीं गलत, आप कक्षा के अंदर नहीं जा सकते हैं तो आपने शुल्क जमा नहीं किया, यही वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। यदि आप कक्षा के अंदर जा सकते हैं, पॉजिटिव है, ये तो गलत, ठीक है। तो नेगेटिव वाले हमारे कौन से ऑप्शन थे, ये दो ऑप्शन थे, लेकिन ये किससे शुरू कर दिया, हमारे सब्जेक्ट से ही शुरू कर दिया है, है ना। तो ये वाला क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा, हमें ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है, ठीक है। तो ये वाला आंसर हमारा सही हो जाएगा। तो इस तरीके से हम ये दो Logic अभी हमने क्लियर किए, एक तो इफ वाले और एक बोथ वाले, है ना, जिसको हिंदी में बोल रहे हैं हम यदि तो वाले, और या फिर ये सत्य नहीं है, दोनों इस तरीके के दो Logic हैं। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे। इससे एज it is तीन से चार क्वेश्चन हमारे mp police के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए पूर्व धारणा के क्वेश्चन लेकर आऊँगा, तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ईजी से ईजी मेथड से आपको क्वेश्चन को सॉल्व कराने की कोशिश कर रहा हूँ। Thank you.